जै स्री राम, माग मास महात्मे कथा का छबी स्वाध्याए पतिक कहने लगा कि हे प्रेत, तुमने सारस के वचन किस प्रकार और क्या सुने थे? सो कृपा करके कहिए, प्रेत कहने लगा कि इस वन में कुहडा नाम की नदी परवत से निकली है मैं गूमता गूमता उस नदी के किनारे पहुचा और धकावट दूर करने के लिए वहाँ पर ठहर गया उसी समय लाल मुख और तीखे धातों वाला एक बड़ा बंदर ब्रेक्च से उतर कर जल्दी से वहाँ पर आया जहां एक सारस सोया हुआ था उस चंचल बंदर ने कई एक पक्चियों को देखकर उस सोय हुए सारस को डिर्डिता से पैरों से पकर लिया और तो सब पक्चि उरकर वहाँ से चले गए पर अन्तु सारसी भैबी थोकर विलाप करती हुई वहीं पर रुब गई नींद के दूर होने तथा भैस से नित्र खोल कर सारस ने बंदर को देखा और मदुरवानी से कहने लगा हे बंदर तुम बिना अपराद मुझको क्यों दुख देती हो इस संसार में राजा भी केवल अपरादियों को ही दंड देता है तुम्हारे जैसे स्रेष्ट प्रानी किसी को पीरा नहीं देते हम ओहिंसक और दूसरे के कर्मों को नहीं देखते जल की काई खाने वाले आकास में उरने वाले वन में रहने वाले अपनी इस्तरी से प्रेम करने वाले दूसरों की इस्तरी को त्यागने वाले दूसरों की बुड़ाई से दूर रहने वाले चोड़ी ना करने वाले बुरों की संगती से वरजित किसी को कश्ट ना देने वाले हैं सो इस प्रकार मुझ निरअपराधी को हे बंदर छोड़ दो, मैं तुम्हारे पहले जन्म के बृतांत जानता हूँ। यह वचन सुनकर वह बंदर उसको छोड़ कर दूर बैठ गया और कहने लगा कि तुम मेरे पुर्व जन्म के बृतांत को कैसे जानते हो। तुम राजा होकर अपने प्रजा को पीरा दिया करते थे। विवेक हिन्थ तुमने बहुत सा धन इकठा किया। सो वानर प्रजा की पीरन रूपी अगनी की जौला से तुम पहले ही तक चुके हो। पहले तुम कुम्भी पाक नरक में गिराए गये। तुम्हारे सरीर को नरक में तीन हजार वर्स बीद गए। फिर नरक से निकल कर बचे हुए पापों के कारण इस बंदर की योनी में आए और मुझ को मारना चाहते हो। पुर्व जन्म में तुमने ब्रामन के बाग से लूट कर बल पुर्वक फल खाए थे। उसका यह भैंकर फल हुआ की तुम वानर और वनवासी हुए। प्रानी अस्वे मेग अपने किये हुए कर्मों को भोगता है। इसको देवता भी नहीं हटा सकते। इस प्रकार मैं सा सारस का जन्म लेकर भी अज्यान से मोहित नहीं हुआ। इतनी कथा कहकर वानर कहने लगा कि यदि ठीक ही जानते हो तो बताओ तुम पक्ची कैसे हुए। सारस कहने लगा कि मेरी दुर्गती का कारण भी सुनो। तुमने नर्मदा नदी के किनारे पर सुरिग्रहन के समय ब ब्रामनों को दिया और बांकी सब मैं आप हर ले गया। इन ब्रामनों के द्रव्य का अपरन करने के पाप से मैं पहले काल सुत्र नरक में और फिर रक्त करदुम नरक में जहां पर बड़े-बड़े कीरे थे। और रक्त तथा पीप से भड़ा हुआ ना भी तक नीचे सिर और उपर पैर किये हुए पीप चाटता हुआ। उस दुरगंध वाले नरक में कीरों आदी से काटा जाकर तीन हजार वर्स तक उस यातना को भोगता रहा। मैं नरक के दुक का वर्णन नहीं कर सकता। फिर नरक की यातना से मुक्त होकर यह सारस का जन्म पाया क्योंकि मैं सारस योनी में आया। यह मेरी इस्तरी पिछले जन्म में ब्राहमनी थी। इसने भी कांसे की चोड़ी की थी। इसी से यह मेरी इस्तरी और सारसी हुई। यह सब मैंने तुम से कर्म फल कहा। अब भविसी की बात भी सुनो। अब मैं तुम और यह मेरी इस्तरी भी हंस होंगे और काम रूप देष में सुख से निवास करेंगे फिर इसके पस्चात गौर योनी में और फिर जाकर दुर्डलव मनुसी योनी को प्राप्त होंगे इसमें मनुसी पाप और पुन्य दोनों ही कर सकता है इस प्रकार सिभ की माया से यह सारा जगत मोह को प्राप्त होता है ना केवल हम ही परंतु इस संसार के सभी जीव प्रविर्ती मार्ग में फसकर अच्छे और बुरे कर्म करते और उनका फल भोगते हैं इसलिए सब प्रानियों को धर्म का सेवन करना चाहिए देवता, असुर, मनुस्य, व्याग्र, कीरे, मकोडे सभी से कंटक रूपी मार्ग नहीं छूटता केवल वेदान्त जानने वाले योगी ही इस मार्ग से बच सकते हैं इसी कारण बड़े-बड़े महात्मा भी कर्म फल को टाल नहीं सकते उपाय से तथा बुद्धी से कोई भी इसको नहीं बदल सकता तुम पहले राजा थे फि जन्में फिरते हो और फिर भी ऐसा ही जन्म पाओगे ऐसा विचार कर आनंद पुर्वक और धैरी धरकर विचरते हुए काल की प्रतिक्छा करो तब वानर ने कहा कि पहले जन्म में मैं तुम्हारी पूजा करता था अब तुम मुझ को प्रणाम करते हो तुम जाती के स्मरन से मेरे पूर्व जन्म के वृतानत को जानते हो आनंद पुर्वक रहू तुम्हारा कल्यान हो तुम्हारे वचनों को सुनकर मैं मोभ रहित होकर वन में विचरूंगा प्रेद कहने लगा कि हे पठिक मैंने नदी के तढ़ पर बंदर और सारस का यह सन्वाथ सुना तब बस इतना ही, इससे आगी की कहानी मैं आपको next वीडियो में सुनाऊंगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजे सनातन रसी को सब्सक्राइब कीजे और जदा से जदा सियर कीजे राधे, राधे